नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Exam series में। आज मैं आपके लिए जीके के कुछ क्वेश्चन लेके आया हूं। I hope आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेंगे। तो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला है, किसी भी ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता के प्रथम चरण में प्रवेश करने वाली प्रथम भारतीय महिला टेनिस खिलाड़ी कौन सी है? ऑप्शंस आपके सामने, आपको बताना है इसमें से कौन सा राइट आंसर होगा। तो चलिए समय समाप्त हुआ। ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा, निरुपमा वैद्यनाथन। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट हमारे पास, भारत में प्रथम अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह कहाँ हुआ था? आपको बताना, ऑप्शन आपके सामने है, मुंबई, दिल्ली, कोलकाता या मद्रास। तो इसमें से जो राइट आंसर है ऑप्शन ए हो जाएगा, मुंबई। ठीक है, याद रखना है आपने हॉबी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है, गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? ऑप्शन में से आपको बताना है किसने दी थी। तो ऑप्शन आपके सामने है। तो चलिए आपका समय जो समाप्त हुआ, ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा, रविंद्रनाथ टैगोर ने। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विश्व में कौन सा ऐसा देश है जहां शेर और बाघ दोनों पाए जाते हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, कौन सा ऐसा देश आपको बताना है फटाफट से। तो चलिए जो समय समाप्त हुआ, ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा, भारत। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत में सबसे बड़ा बौद्ध मठ किस राज्यों में स्थित है? आपको बताना है, ऑप्शन है आपके सामने, फटाफट से बताना है। तो चलिए जो समय हमारा समाप्त हुआ, ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश। तो चलिए नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्स। सिक्स है, बिलियर्ड्स में विश्व चैंपियनशिप का खिताब जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? ऑप्शंस आपके सामने, आपने बताना है कौन थे। तो चलिए आपका समय जो समाप्त हुआ, ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा, विल्सन जोन्स। ठीक है, आपको याद रखना है अभी। चलिए नेक्स्ट है सेवन क्वेश्चन, भारत और चीन की सीमा का विभाजन करने वाली रेखा को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, आपको फटाफट से बताना है। तो चलिए आपका समय समाप्त हुआ, ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा, मैकमोहन रेखा, याद रखना आपने। तो चलिए नेक्स्ट सवाल की तरफ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, भारत रत्न प्राप्त करने वाले प्रथम वृद्ध व्यक्ति कौन थे? आपको बताना ऑप्शन में से कौन थे। तो चलिए आपका समय समाप्त हुआ, ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा, मोरारजी देसाई। ठीक है, याद रखना आपने। तो चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, वीर भूमि किसकी समाधि है? आपको बताना है, ऑप्शन आपके सामने है।
तो चलिए आपका समय हुआ समाप्त। ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा राजीव गांधी की। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, लोकसभा के लिए चुने जाने वाले प्रथम वैज्ञानिक कौन थे? आपको बताना है, ऑप्शन में आपके सामने। तो चलिए आपका समय समाप्त हुआ। ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा मेघनाथ साहा। चलिए इलेवन क्वेश्चन की तरफ, भारत में सबसे पहले उर्दू को किस राज्य में राज्य भाषा का दर्जा प्रदान किया गया था? ऑप्शन आपके सामने, आपको बताना है किस राज्यों में। तो चलिए आपका समय हुआ समाप्त। ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा जम्मू कश्मीर। चलिए ट्वेल्व क्वेश्चन की तरफ, भारत का प्रथम उपग्रह कौन सा था? आपको बताना है, ऑप्शंस आपके सामने है। तो चलिए आपका समय हुआ समाप्त। ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा आर्यभट्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, थर्टीन, भारतीय नौसेना कितनी कमानों में संगठित की गई है? आपको बताना है, ऑप्शंस आपके सामने, फटाफट से बताना है। तो चलिए आपका समय हुआ समाप्त। ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा तीन। चलिए फोर्टीन क्वेश्चन, भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? आपको बताना है कौन थी, ऑप्शन आपके सामने। तो बहुत ही आसान सवाल है, ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा इंदिरा गांधी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, नेक्स्ट है फिफ्टीन क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन पहाड़ी गांधी के रूप में जाना जाता है? आपको बताना है, ऑप्शंस आपके सामने। तो चलिए आपका समय समाप्त हुआ। ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा बाबा कांशीराम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास सिक्सटीन, साइंस का क्वेश्चन है, डीएनए किसने खोजा? आपको बताना है किसने खोजा। तो चलिए आपका समय समाप्त हुआ। ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा जे वॉटसन और एफ क्रिक, ठीक है। चलिए seventeen question, H one N one flu होने का कारण आपको बताना है। तो चलिए आपका समय समाप्त हुआ। ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा विषाणु। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीन क्वेश्चन, एक न्यूक्लियर रिएक्टर के लिए ईंधन का स्रोत कौन सा है? ऑप्शन में से आपको बताना है, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है यह भी। तो चलिए आपका समय हुआ समाप्त। ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा यूरेनियम, याद रखना है आपने यूरेनियम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइनटीन, तिब्बत में मानसरोवर से आरंभ होकर और किन्नौर जिले में शिपकी में भारतीय सीमा में प्रवेश करती है, वह कौन सी नदी है? आपको बताना है, बहुत ही आसान सवाल है यह, सतलुज नदी, ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ट्वेंटी, रावी नदी का वैदिक नाम बताना है आपने कौन सा है?
ऑप्शन आपके सामने। तो चलिए आपका समय समाप्त हुआ। ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा पुरुषनी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है ट्वेंटी वन क्वेश्चन, अपनी पुत्री चंपावती के नाम पर चंबा शहर का नाम किसने रखा? ऑप्शंस आपके सामने है, किसने रखा था आपको फटाफट बताना है। तो चलिए आपका समय हुआ समाप्त। ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा साहिल वर्मन ने। चलिए नेक्स्ट है ट्वेंटी टू क्वेश्चन है हमारे पास, सन 1009 में कांगड़ा किला किसने लूटा और अधिकार में लिया था? ऑप्शन में से आपको बताना है, शेरशाह, मोहम्मद गजनवी, जहांगीर, इनमें से कोई नहीं। तो चलिए आपका समय समाप्त हुआ। ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा महमूद गजनवी, ठीक है। चलिए ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन है, ट्रेडमिल टेस्ट टीएमटी के उपचार के लिए किया जाता है, किसके उपचार के लिए किया जाता है? ऑप्शन में से आपको बताना है, हृदय, फेफड़ा, गुर्दा या पैर। तो चलिए आपका समय समाप्त हुआ। ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा हृदय। चलिए नेक्स्ट है ट्वेंटी फोर क्वेश्चन, एक उल्का है, आपको बताना है क्या है, ऑप्शन आपके सामने। तो आपका समय हुआ समाप्त। ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा, एक पदार्थ का टुकड़ा जो बाहरी अंतरिक्ष में पृथ्वी के वातावरण में प्रवेश कर चुका है, आपको यह याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन, विश्व में चाय का सबसे बड़ा निर्यातक कौन सा है? तो चलिए समय समाप्त हुआ। ट्वेंटी फाइव का सी राइट हो जाएगा श्रीलंका। चलिए ट्वेंटी सिक्स सवाल है हमारे पास, ओजोन उपक्षय का मुख्य कारण है, आपको बताना है। ऑप्शंस आपके सामने। तो ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा क्लोरोफ्लोरोकार्बन, याद रखना आपने। चलिए नेक्स्ट है ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन सवाल है हमारे पास, जीवाश्म अध्ययन कहलाता है, क्या कहलाता है? ऑप्शन में से आपको बताना है। आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। तो चलिए आपका समय हुआ समाप्त। ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा पैलियोन्टोलॉजी, ठीक है, याद रखना आपने अभी। चलिए ट्वेंटी एट सवाल है हमारे पास, हाल ही में भाई चुंग भुटिया खबरों में था, वह कौन से खेल में संबंधित है? ऑप्शन में से आपको बताना है। तो आपका समय समाप्त हुआ। ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा फुटबॉल। तो चलिए नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन सवाल है हमारे पास, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ पहले जाना जाता था किस नाम से? ऑप्शंस आपके सामने।
तो आपका समय समाप्त हुआ। ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा जी ए टी टी, ठीक है, याद रखना आपने, इस नाम से जाना जाता था इससे पहले। चलिए थर्टी क्वेश्चन है हमारे पास, भारतीय मुद्रा का संकेत का परिरूप दिया गया है, किसने दिया है? ऑप्शन में से आपको बताना है। तो चलिए आपका समय समाप्त हुआ। ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा उदय कुमार द्वारा, ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा, याद रखना है। तो चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारे पास, थर्टी वन सवाल है यह, आपको बताना है कि जनगणना 2011 के अनुसार राष्ट्रीय स्तर पर कुल लिंग अनुपात जनगणना 2001 में 933 से बढ़कर डैश तक पहुंच गया। ऑप्शन में से बताना है आपको कौन सा राइट हो जाएगा। तो चलिए आपका समय जो हुआ समाप्त। ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा 940, याद रखना है आपने 940। तो चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारे पास, थर्टी टू सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी राज्य सरकार ने किसानों की समस्या पर पता करने के लिए कृषि मंत्रिमंडल का गठन करने की घोषणा की है? आपको बताना है कौन सी सरकार ने की है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो चलिए आपका समय समाप्त हुआ। ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा बिहार। चलिए नेक्स्ट हमारे पास थर्टी थ्री सवाल है, सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा वर्ष 2010 के लिए घोषित दादा साहेब फाल्के अवार्ड के विजेता निम्नलिखित में से कौन है? आपको बताना है, ऑप्शन आपको पढ़ लेने हैं। तो चलिए आपका समय हुआ समाप्त। ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा के बालाचंद्र। चलिए नेक्स्ट है थर्टी फोर सवाल है हमारे पास, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड 2011 का विजेता कौन है? आपको बताना है कौन है। तो ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा थर्टी फोर का गगन नारंग, याद रखना आपने हॉबी 2011 का पूछा जाए तो गगन नारंग हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है थर्टी फाइव सवाल हमारे पास, 2012 ओलंपिक्स का मेज़बान निम्नलिखित में से कौन होगा? आपको बताना है। तो चलिए आपका समय समाप्त हुआ। ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा लंदन, ठीक है, लंदन में हुआ था ओलंपिक 2012। तो चलिए नेक्स्ट है थर्टी सिक्स सवाल है हमारे पास, प्रसिद्ध रोयरिच आर्ट गैलरी स्थित है, आपको बताना है ऑप्शन में से कहाँ पर स्थित है। तो चलिए आपका समय समाप्त हुआ। ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा नगर में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है थर्टी सेवन सवाल है हमारे पास, कांगड़ा जिला में बिलिंग के लिए प्रसिद्ध है, कौन सी काय के लिए प्रसिद्ध है बिलिंग घाटी? आपको बताना है। ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा पैराग्लाइडिंग के लिए, याद रखना आपने, यह भी कई बार पूछा जाता है और इम्पोर्टेंट भी है। चलिए थर्टी एट सवाल है, कौन सी नदी का नाम संस्कृत नाम विपाशा है? आपको बताना है किस नदी का नाम है।
तो चलिए आपका समय समाप्त हुआ। व्यास का नाम विपाशा है, संस्कृत नाम, ठीक है। चलिए थर्टी नाइन सवाल है हमारे पास, भारत में द लिटिल ल्हासा के रूप में कौन सा स्थान जाना जाता है? आपको बताना है ऑप्शन में से। तो चलिए आपका समय समाप्त हुआ। ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा, धर्मशाला को लिटिल ल्हासा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा फोर्टी, हिमाचल प्रदेश में पाँच नवंबर उन्नीस सौ तिरासी को विश्व का सबसे ऊंचा डाकघर खोला गया है, कौन सा है आपको बताना है। तो चलिए आपका समय हुआ समाप्त। ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा, हिक्किम, याद रखना है आपने। तो चलिए नेक्स्ट सवाल की तरफ। नेक्स्ट है फोर्टी वन सवाल है, आपको बताना है बिल मौद्रिक बिल है या नहीं, यह किसके द्वारा निश्चित किया जाएगा? ऑप्शन आपके सामने है। तो चलिए आपका समय हुआ समाप्त। ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा, लोकसभा के स्पीकर द्वारा, याद रखना है आपने। चलिए नेक्स्ट है फोर्टी टू सवाल, मानव अधिकार दिवस पूरे विश्व में प्रतिवर्ष मनाया जाता है, किस तारीख को मनाया जाता है? ऑप्शन आपके सामने आपको बताना है। तो चलिए आपका समय हुआ समाप्त। ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा, दस दिसंबर को, याद रखना है। चलिए नेक्स्ट है फोर्टी थ्री सवाल है, एक मानव स्वतंत्र जन्म लेता है परंतु हर जगह वह जंजीरों में है, यह शब्द किसके है? आपको बताना है ऑप्शन में से। तो चलिए आपका समय हुआ समाप्त, वह है रूसो के, याद रखना है। चलिए नेक्स्ट है फोर्टी फोर सवाल है आपके पास, दो सदनों वाला विधानमंडल कहा जाता है, आपको बताना है ऑप्शन में से कौन सा राइट हो जाएगा। तो चलिए आपका समय हुआ समाप्त। ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा, बाई कैमरल, ठीक है, याद रखना आपने, यह भी इंपॉर्टेंट सवाल है। चलिए नेक्स्ट है फोर्टी फाइव सवाल है, प्रजातंत्र जनता की सरकार है जो जनता द्वारा और जनता के लिए है, यह कथन किसका है? ऑप्शन में से आपको बताना है, याद भी रखना है, यह बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। तो चलिए आपका समय हुआ समाप्त। ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा, अब्राहिम लिंकन द्वारा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट है फोर्टी सिक्स सवाल है हमारे पास, मूलभूत अधिकारों का विचार लिया गया था, कहाँ से लिया गया था? ऑप्शन में से आपको बताना है। तो चलिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा, अमेरिका से, याद रखना है। चलिए नेक्स्ट है फोर्टी सेवन सवाल है, भारतीय संविधान के निर्माताओं द्वारा आयरलैंड से निम्नलिखित में से क्या लिया गया है? ऑप्शन में से आपको बताना है कौन सा राइट हो जाएगा।
तो चलिए आपका समय समाप्त हुआ, ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा, राज्य नीति के निदेशक सिद्धांत लिए गए हैं हमारे, ठीक है, याद रखना है आपने वो भी। चलिए नेक्स्ट है 48 सवाल है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, यह नारा किसके द्वारा दिया गया था? आपको बताना है किसके द्वारा दिया गया। तो चलिए आपका समय हुआ समाप्त, ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा, सुभाष चंद्र बोस द्वारा। चलिए नेक्स्ट है 49 सवाल हमारे पास, एक राजनीतिक पार्टी को एक राष्ट्रीय पार्टी के रूप में मान्यता कौन प्रदान करता है? आपको बताना है ऑप्शन में से राष्ट्रपति, कानून मंत्री, लोकसभा लोकसभा स्पीकर या चुनाव आयोग। आपको बताना है कौन करता है। तो चलिए आपका समय हुआ समाप्त, ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा, चुनाव आयोग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है 50 क्वेश्चन है हमारे पास, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है? आपको बताना है डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है। तो चलिए आपका समय हुआ समाप्त, ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा जेनेवा में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है 51 सवाल है, कौन से महाद्वीपों में मृत सागर स्थित है? आपको बताना है कहाँ पर स्थित है। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, एशिया महाद्वीप में, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट हमारे पास 52 सवाल है, लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासनिक अकादमी स्थित है कहाँ पर है? ऑप्शन में से आपको बताना है। तो चलिए समय समाप्त होता है, ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा मसूरी में, ठीक है, याद रखना यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए 53 सवाल है, तेल और प्राकृतिक गैस कमीशन कहाँ स्थित है? बताना आपको कहाँ पर है ऑप्शन में से। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा देहरादून में, याद रखना है। चलिए 54 सवाल है हमारे पास, असम का प्रसिद्ध अभ्यारण्य काजीरंगा किसके लिए प्रसिद्ध है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है यह भी, ऑप्शन में से आपको बताना है किसके लिए है। तो चलिए आपका समय हुआ समाप्त, ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा राइनो के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है 55 क्वेश्चन है, रेगिस्तानी जंगलों के पौधों की पत्तियां होती है कैसी होती है? ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा छोटा आकार और कांटेदार, ठीक है, याद रखना यह भी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारे पास 56 क्वेश्चन है, भारत में पुरुषों की अपेक्षा स्त्रियां अधिक दिखाने वाला एकमात्र राज्य है कौन सा है? आपको बताना ऑप्शन में से। तो चलिए आपका समय समाप्त, ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा केरल। चलिए 57 क्वेश्चन है, भारत में रुई मिलों की सबसे अधिक संख्या है कहाँ पर है? जो रुई की मिलें हैं कहाँ पर सबसे अधिक है?
तो ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा अहमदाबाद में, ठीक है, याद रखना है आपने। चलिए नेक्स्ट है हमारा 58 सवाल है, सूर्य ग्रहण होता है जब, ऑप्शन में से बताना है कब होता है, आप पॉज करके इसे पढ़ भी सकते हैं। तो चलिए आपका समय हुआ समाप्त। ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा, चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच में आता है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट है 59 क्वेश्चन, कत्था बनाने के लिए कौन से पौधे का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन में से आपको बताना है कौन सा वो पौधा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एकेसिया कटेचू, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है 60 क्वेश्चन, जो इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा, विश्व में सबसे बड़ा रेगिस्तान है कौन सा है? तो ऑप्शन में से जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है यह भी, सहारा रेगिस्तान। तो यह थे आज के वीडियो के 60 क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को दबा देना ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद।